गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं पारुल सेलर आज आपको कक्षा पाँच में विषय हिंदी पढ़ाऊंगी। विद्यार्थी मित्रों, आज अब सुख और शांति से जीवन बिता रहे हैं, इसके पीछे कौन जिम्मेदार है आपको पता है? चलो मैं बताती हूँ। इसके पीछे दो व्यक्ति जिम्मेदार हैं। एक है किसान, जो हमारे लिए फसल उत्पादन करता है, और दूसरा व्यक्ति दूसरा व्यक्ति कौन है आपको पता है? दूसरा व्यक्ति है सैनिक, जो हमारे देश की रक्षा करता है। किसान और सैनिक हमारे देश की दो आंखें हैं। सैनिक अपनी मातृभूमि को सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं। वह अपने देश और देशवासियों के लिए बलिदान देने के लिए वह हमेशा तत्पर रहते हैं। तो विद्यार्थी मित्रों, आज हम ऐसी ही देश भावना वाली कविता सीखने जा रहे हैं, जिसका नाम है नन्हा मुन्ना राही हूँ, जिसके कवि है शकील बदायूनी। तो चलो हम कविता गाते हैं। नन्हा मुन्ना राही हूँ, नन्हा मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। रास्ते पे चलूँगा न दर दर के, चाहे मुझे जीना पड़े मर मर के। मंजिल से पहले ना लूँगा कहीं दम, आगे ही आगे बढ़ाऊंगा कदम। दाहिने बाएं दाहिने बाएं थम। नन्हा मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। धूप में पसीना में बहाऊंगा जहाँ, हरे हरे खेत लहराएंगे वहाँ। धरती पे पापी न पाएंगे जन्म, आगे ही आगे बढ़ाऊंगा कदम। दाहिने बाएं दाहिने बाएं थम।
नन्हा मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। बड़ा होके देश का सहारा बनूँगा, दुनिया की आँखों का तारा बनूँगा, रखूँगा ऊँचा तिरंगा हरदम, आगे ही आगे बढ़ाऊँगा कदम। दाहिने बाएँ दाहिने बाएँ थम। नन्हा मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। शांति की नगरी है मेरा यह वतन, सबको सिखाऊँगा मैं प्यार का चलन, दुनिया में गिरने नहीं दूँगा कहीं बम, आगे ही आगे बढ़ाऊँगा कदम। दाहिने बाएँ दाहिने बाएँ थम। नन्हा मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। विद्यार्थी मित्रों, अब हम नन्हा मुन्ना राही कविता समझेंगे। तो चलो इस कविता को हम समझते हैं। इकाई तीन, नन्हा मुन्ना राही हूँ, कवि है शकील बदायूनी। इस गीत में बाल सैनिक देश को आगे बढ़ाने की भावना व्यक्त करता है। उसकी इच्छा है कि आगे बढ़ते वक्त चाहे कितनी ही बाधाओं का सामना करना पड़े, फिर भी मंजिल प्राप्त न हो तब तक वह डट कर बाधाओं का सामना करता रहेगा। देश में रहने वाले लोग शांति से रहे, एक दूसरे से प्रेमपूर्ण व्यवहार करें, ऐसी बच्चे की भावना है। तो चलो मित्रों, अब हम इस कविता की पंक्तियों को समझते हैं। नन्हा मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद। इस पंक्ति में बालक कहता है कि मैं नन्हा मुन्ना मुसाफिर हूँ।
तुम सब लोग मेरे साथ जय हिंद बोलो। रास्ते पे चलूँगा ना डर डर के, चाहे मुझे जीना पड़े मर मर के। मंजिल से पहले न लूँगा कहीं दम, आगे ही आगे बढ़ाऊंगा कदम। बालक कहता है कि देशभक्ति के रास्ते पर मैं डर डर कर नहीं चलूँगा, चाहे मुझे कितने भी कष्ट क्यों ना सहने पड़े, चाहे कितनी बाधाएं आए, मैं मंजिल से पहले आराम नहीं करूँगा। धूप में पसीना मैं बहाऊंगा जहाँ, हरे हरे खेत लहराएंगे वहाँ। धरती पे पापी न पाएंगे जन्म, आगे ही आगे बढ़ाऊंगा कदम। दाहिने बाएं दाहिने बाएं थम। बालक क्या कहता है? धूप में भी मैं देश के लिए काम करूँगा, पसीना बहाऊंगा, मेरी मेहनत से हरे हरे खेत लहरा उठेंगे। धरती पे पापी न पाएंगे जन्म, आगे ही आगे बढ़ाऊंगा कदम। बालक कहता है कि मेरे रहते हुए धरती पर पाप करने वाले का जन्म नहीं हो पाएगा, मैं आगे ही आगे बढ़ता जाऊंगा। बड़ा होके देश का सहारा बनूंगा, दुनिया की आंखों का तारा बनूंगा, रखूंगा ऊंचा तिरंगा हरदम, आगे ही आगे बढ़ाऊंगा कदम। बालक कहता है कि मैं बड़ा होकर हमारे देश का सहारा बनूंगा, दुनिया को दृष्टि दूंगा। मैं ऐसा काम करूंगा जिसे दुनिया को मेरी राह पर मेरी आंखों से चलना पड़ेगा। आंखों का तारा बनूंगा यानी मैं सबका प्यारा बनूंगा। मैं अपने देश के तिरंगे झंडे को हमेशा ऊंचा रखूंगा और मैं आगे ही आगे बढ़ता ही जाऊंगा। शांति की नगरी है मेरा यह वतन, सबको सिखाऊंगा मैं प्यार का चलन। दुनिया में गिरने नहीं दूंगा कहीं बम, आगे ही आगे बढ़ाऊंगा कदम। दाहिने बाएं दाहिने बाएं थम। बालक क्या कहता है? बालक कहता है कि मेरा देश शांति की नगरी है, सबको सिखाऊंगा मैं प्यार का चलन। यानी कि बालक कहता है कि मैं पूरी दुनिया को प्यार से, शांति से चलने का व्यवहार सिखाऊंगा। चलन यानी व्यवहार।
दुनिया में गिरने नहीं दूंगा कहीं बम। बालक कहता है कि मैं दुनिया में कहीं भी बम गिरने नहीं दूंगा। मेरे रहते दुनिया में कहीं बेकसूर लोग नहीं मारे जाएंगे। मैं आगे ही आगे बढ़ता जाऊंगा। વિદ્યાર્થી મિત્રો, આ કવિતામાં બાળક કહેવા માંગે છે કે હું આ દેશભક્તિના માર્ગ પર ચાલનારો એક નાનકડો યાત્રી છું. હું આ દેશનો એક સૈનિક છું. તમે બધા મારી સાથે જય હિન્દ બોલો. તે કહે છે કે દેશભક્તિના માર્ગ પર હું ડરી ડરીને ચાલીશ નહીં. પછી મારે કેટલા પણ કષ્ટો કેમ ના સહન કરવા પડે, રસ્તામાં કેટલી પણ મુશ્કેલી કેમ ના આવે, પણ જ્યાં સુધી હું મંજિલ સુધી ના પહોંચીશ ત્યાં સુધી હું આરામ પણ કરીશ નહીં અને આગળ જ વધતો જઈશ. તડકામાં ચાલતી વખતે જે પરસેવાના ટીપાં પડશે એ પરસેવાના ટીપાંથી ખેતરોમાં હરિયાળી છવાઈ જશે. તે કહે છે કે જ્યાં સુધી હું આ ધરતી પર રહીશ ત્યાં સુધી પાપ કરનારાનો જન્મ થશે નહીં. હું આગળ ને આગળ વધતો જ જઈશ. હું સૌનો પ્રિય બનીશ અને આગળ ને આગળ વધતો જ જઈશ. હું મારા દેશના તિરંગા ઝંડાને હંમેશા ઊંચો રાખીશ. હું બધાને પ્રેમથી વ્યવહાર કરતા શીખવીશ. હું નિર્દોષ લોકોને મરવા નહીં દઈશ. હું આગળ ને આગળ વધતો જ જઈશ અને દેશની સેવા કરતો રહીશ.
विद्यार्थी मित्रों, मुझे लगता है कि आपको यह काव्य अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। बराबर है? तो यह काव्य आपको अपनी कॉपी में लिखना है और याद भी रखना है। हम फिर मिलेंगे, तब तक।